आईपियल 2024 के आक्षन में बिकेंगे या 5 सबसे महेंगे खिलाडी जिन पर हो सकती है पैसो की बरसात विदेशी खिलाडियों के साथ साथ भारतिय नाम भी हैं सामिल तो दोस्तों क्या है पूरी खबर हम आपको बताएंगे इस वीडियो में दोस्तों उससे पहले अगर आप अभी क्रिकेट से जुड़ी हर खबर को पाना चाहते हैं तो वीडियो पर दिल से एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों आपको बता दें कि आईपियल 2024 के मीनी आक्षन का अगाच 19 दिसम्बर को हो रहा है जिसमें कई दूरंदर खिलाडी उतरने वाले हैं और इनके लिए फ्रंचाइजी टी में बॉम पर पैसा बरसाने वाली हैं दोस्तों हम आपको उन पांच खिलाडियों के नाम बताने वाले हैं जिन पर टी में सबसे ज़्यादा पैसा लगा सकती हैं दोस्तों आपको बता दें कि इस लिलामी में जो की 19 दिसम्बर को दूबई में होगा फुल 1167 खिलाडियों ने अपना नाम रजिस्टर करवाया है जिसमें अभी फ्रेंचाजी टी में चटनी भी करेंगी और वही खिलाडी आक्सर में उत्रेंगे दोस्तो हम ऐसे पांच खिलाडियों के नाम बताने जा रहे हैं जिन पर सबसे ज़्यदा पैसो की बरसात हो सकती है दोस्तो अगर हम बात करें तो पहला नाम आ रहा है न्यूजिलेंड के आल राउंडर रचित रविंद का दोस्तो इस खिलाडी ने वर्ल्ड कप 2023 में अच्छा परदर्शन किया है जिसको देखते हुए कई फ्रेंचाजी टीमें इस पर पैसो की बरसात कर सकती है दोस्तो दूसरा नाम आ रहा है और स्टेलिया के आल राउंडर ट्रेविस हेड का दोस्तो ट्रेविस हेड ने वर्ल्ड कप के फाइनल में अच्छा परदर्शन किया था और सतक लगाया था जिसको देखते हुए कई फ्रेंचाजी टीमों की नजर इन पर पड़ी हुई है और इनके उपर पैसो की बरसात कर सकती है दोस्तो अगर हम बात करें तीसरे खिलाडी की तो वह है भारतिय खिलाडी रिंकू सिंग दोस्तो हाली में हुए T20 सीरीज में रिंकू सिंग ने अच्छा परदर्शन किया था जिसको देखते हुए इन पर भी पैसो की बरसात हो सकती है दोस्तो अगर हम बात करें चोथे खिलाडी की तो वो भी है भारतिय आलराउंडर सरदूल ठाकूर दोस्तो सरदूल ठाकूर को KKR ने अभी रिलीज किया हुए जिसके बाद कई टीमों की नजर इन पर पड़ सकती है दोस्तो आपको बता दें कि पाचवे खिलाडी है और पैसो की बरसात कर सकते है